न्यू अपडेट्स आई हैं यूएस वीज़ा से related, B1 B2 visa, tourist visa के लिए, स्टूडेंट वीज़ा के लिए, skilled worker visa, H1 L2 visa के लिए। तो वीडियो को बने रहिएगा और एंड तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का जो वीडियो है आप टाइटल देख के समझ ही गए हैं, यूएस वीज़ा से रिलेटेड है। न्यू अपडेट्स आए हैं और काफ़ी अच्छे अपडेट्स हैं, खुशखबरी है, goodnews है। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको मिल जाए। और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी जुड़ना चाहते हैं मेरे साथ, तो Instagram आईडी स्क्रीन पर शो हो रही है, तो आप वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं, या फिर मैं Instagram id को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, तो आप वहाँ से भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि कोविड आया था तो काफ़ी लोग जो है यहाँ नहीं आ पा रहे थे और उनको वीज़ा भी नहीं मिल रहा था, वीज़ा के स्लॉट्स नहीं मिल रहे थे, इंटरव्यू डेट्स नहीं मिल रही थी और एक तरह से वीज़ा बंद ही हो गए थे, मिलना बंद हो गया था, लोगों को वीज़ा नहीं मिल रहे थे और टूरिस्ट वीज़ा तो बिल्कुल ही बंद हो गए थे। तो काफ़ी लोग घूमने भी आना चाह रहे थे, अपनी फैमिली से मिलने के लिए वेट कर रहे थे, पर वीज़ा नहीं मिल रहा था। तो अब जो है, और कोविड से पहले जो कि पहले हर साल 1.2 मिलियन वीज़ा जो है प्री पैंडमिक मिलते थे और कोविड आने की वजह से पैंडमिक में वीज़ा बंद हो गए थे और उसकी वजह से जो है वीज़ा स्लॉट्स, इंटरव्यूज़ वगैरह कुछ नहीं मिल रहा था, कोई डेट्स जो है मिल नहीं रही थी। और अभी भी लोग जो है परेशानी है कि डेट्स मिल नहीं रही है, इंटरव्यू डेट्स नहीं मिल रही है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया है कि अब जो है स्लॉट्स मिलने लगेंगे, ऑफिसर्स जो है वहाँ पर ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं। पहले जो है 50% ऑफिसर भी काम नहीं कर रहे थे, अभी जो है 80% ऑफिसर्स वहाँ काम करने लगे हैं और फिर से अभी थोड़े टाइम में 100% हो जाएंगे नेक्स्ट सितंबर तक। तो जो अपडेट्स है कि अब जो है फिर से 1.2 मिलियन जो वीज़ा जो है मिलते थे प्री पैंडमिक, तो वो अब से फिर से उस पर काम किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि हर साल जो है 1.2 मिलियन 12 लाख वीज़ा जो है हर साल यूएस वीज़ा के दिए जाएं। तो हर साल जो है 12 लाख वीज़ा फिर से मिलने लगेंगे, कोशिश की जा रही है। और अभी जो वीज़ा मिल रहे हैं वो है 700 टू 800 पर डे वीज़ा जो है अप्रूव हो रहे हैं और धीरे धीरे जो है ये वीज़ा अप्रूव के नंबर्स भी जो है बढ़ने लगेंगे, क्योंकि जो है अब वो फिर से 1.2 मिलियन वीज़ा जो है अप्रूव करने लगेंगे। अब हम बात करते हैं B one B two visa के लिए। तो काफ़ी लोग जो है वेट कर रहे थे कि उनको यूएस आना है और काफ़ी लोग जो है आके भी गए हैं, लेकिन वीज़ा एक्सपायर हो गया तो वो लोग भी नहीं आ पा रहे थे। तो अब जो है जिन लोगों का भी वीज़ा एक्सपायर हुआ है B one B two visa जो है टूरिस्ट वीज़ा, और जिनका भी वीज़ा एक्सपायर हुआ है इन चार साल में, तो अब जो है उनको इंटरव्यू देने की ज़रूरत नहीं रहेगी, उनको जो है ड्रॉप बॉक्स मिल जाएगा और इंटरव्यू वेवर हो जाएगा उनका, जिनका भी इन चार साल के अंदर ये पेंडेमिक में जिनका भी वीज़ा एक्सपायर हुआ है उनका, या फिर जिनके पास टूरिस्ट वीज़ा ऑलरेडी है जिनका एक्सपायर हुआ है, तो उनको जो है अब ड्रॉप बॉक्स मिलेगा, उनको इंटरव्यू देने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अगर किसी केस में उनको बायोमेट्रिक्स की नीड रहती है तो वो आपको बायोमेट्रिक्स के लिए बुलाएंगे और आपको जो है अपना फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो है वो सब आपको देना होगा। तो ये जो है टूरिस्ट वीज़ा के लिए एक बड़ा अपडेट है कि अब जो है एक तो इंटरव्यू स्लॉट्स भी जल्दी मिलेंगे और साथ के साथ आपको ड्रॉप बॉक्स मिलेगा। तो ड्रॉप बॉक्स मिलेगा तो वो ज़्यादा ईजी रहता है, ड्रॉप बॉक्स मिलता है तो। और अगर आपके पास पहले, लेकिन उस केस में मिलेगा जब आपका वीज़ा एक बार आपके पास है और आपका वीज़ा जो है एक्सपायर हो गया है। जो लोग न्यू हैं जिनका फर्स्ट टाइम वीज़ा रहेगा उन लोगों को इंटरव्यू देना ही होगा, लेकिन जो लोग जिन्होंने ऑलरेडी दिया हुआ है, जिनका वीज़ा एक्सपायर हुआ है, तो उनको जो है ड्रॉप बॉक्स मिलेगा। तो ये अपडेट जो है B one B two visa वालों के लिए थी। नेक्स्ट अपडेट जो है F1visa, जो कि स्टूडेंट वीज़ा के लिए है। अगर किसी भी स्टूडेंट ने टूरिस्ट वीज़ा पे ट्रैवल किया हुआ है तो उन लोगों का भी जो है इंटरव्यू वेवर हो जाएगा और उनको भी ड्रॉप बॉक्स मिलेगा। जो भी F1visa पे इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, अगर उन्होंने पहले बी वन वीज़ा पे ट्रैवल किया है, B one B two visa पे ट्रैवल किया है, तो उनको भी जो है अब जो है ड्रॉप बॉक्स मिलेगा, उनको इंटरव्यू देने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो ये जो नए अपडेट्स हैं और वीज़ा जो है उन लोगों को तो पहले भी ड्रॉप बॉक्स मिलता ही था, जो कि एच वन बी है, L one L one visa है, एच कैटेगरी के वीज़ा है, या फिर H4 है, L2 है, एच वन बी है, L2 है, तो इन लोगों को तो ड्रॉप बॉक्स पहले भी मिलता था।
वर्कर
अगर उनका वीज़ा एक्सपायर होता था एक्सटेंड के लिए जब जाता था तो उनको ड्रॉप बॉक्स के चांसेस रहते थे, लेकिन जो ड्रॉप बॉक्स मिलते थे वो लिमिटेड नंबर ही रहते थे। लेकिन अब जो है ड्रॉप बॉक्स के नंबर्स भी बढ़ गए हैं, तो ड्रॉप बॉक्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे अगर आप अपना वीज़ा एक्सटेंड करवाते हैं। और ड्रॉप बॉक्स मिल जाता है तो ये तो एक goodnews ही रहता है कि हाँ ड्रॉप बॉक्स है तो ज़्यादा टेंशन नहीं रहता है। और पहले जो है टूरिस्ट वीज़ा के लिए ड्रॉप बॉक्स नहीं था और F1visa के लिए भी ड्रॉप बॉक्स नहीं था, लेकिन ये goodnews है कि अगर किसी भी स्टूडेंट ने पहले B one B two visa पे ट्रैवल किया है तो उनके लिए F1visa का इंटरव्यू देना ज़रूरी नहीं होगा। और B one B two visa में भी पहले ड्रॉप बॉक्स नहीं था, अगर उन्होंने एक बार ट्रैवल किया है, उनका वीज़ा एक्सपायर हो गया है, तो उनको जो है अब ड्रॉप बॉक्स मिलने लगा लगेगा। तो यही अपडेट्स है। अब जो है नंबर्स बढ़ रहे हैं, 1.2 मिलियन जो है वीज़ा अब साल भर में अप्रूव करने होंगे, तो वो लोग इस पे काम कर रहे हैं। और अब जो है फिर से पहले जैसी सिचुएशंस आ रही है कि अब जो है वीज़ा जो है आसानी से मिलने लगेंगे। तो बस आज की अपडेट्स यही थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.